दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं टाटा पावर के बारे में। टाटा पावर को लेकर फाइनली यहाँ पर एक बड़ी अपडेट्स निकल कर आ चुकी है। कंपनी ने ऑफिशियली इसकी प्रेस रिलीज भी इशू कर दी है। उस प्रेस रिलीज को जाने उसके पहले अगर आप टाटा पावर के आज के ट्रेडिंग सेशन को देखेंगे तो टाटा पावर के ट्रेडिंग सेशन के दौरान आज के दिन आपको इस शेयर्स के अंदर लगभग तीन परसेंट तक की बड़ी गिरावट यहाँ पर देखने को मिल चुकी है। हालांकि अगर आप इसके शेयर्स के 52 वीक के हाई को देखेंगे तो रिसेंटली 15 सितंबर 2021 के दिन ही शेयर्स ने अपने 52 वीक के हाई को अचीव किया था, लेकिन आज के दिन आपको टाटा पावर के शेयर्स में तीन परसेंट तक की बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन अगर आप कॉर्पोरेट अनाउंसमेंट में चेक करेंगे तो यहाँ पर आज ही के दिन यानी कि 20 सितंबर 2021 के दिन ही आपको टाटा पावर की तरफ से एक प्रेस रिलीज यहाँ पर आते हुए देखने को मिल रही है। क्या है ये प्रेस रिलीज, आइए मैं डिटेल में आपको यहाँ पर बताता हूँ। उसके पहले यदि आपने चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने ऑफिशियल प्रेस रिलीज आपके सामने ओपन कर दी है, जिसमें अगर आप देखेंगे तो Tata power receives letter of intent from Mahagenco to supply 250 megawatt power in Maharashtra. यानी कि अगर आप कंप्लीट यहां पर डिटेल देखेंगे तो Tata power Surya limited, a wholly subsidiary of Tata power, received a letter of intent from Maharashtra State Power Generation Company Limited. The project has been for setting up 250 megawatt grid connected solar. The company has received this LOL यानी कि letter of intent in a bid announced of Mahagenco for setting up 250 megawatt solar plant at the Dondaicha solar park in Dhule district of Maharashtra. तो अल्टीमेटली यहाँ पर कंपनी के हाथ में एक रिसेंटली एक और बड़ा प्रोजेक्ट हाथ लगा है महाराष्ट्र के अंदर। 250 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट है जो कि कंपनी को महाराष्ट्र के अंदर डोंडाईचा में सोलर पार्क के अंदर यहाँ पर इस्टेब्लिश करना है। टाटा पावर के सीईओ एंड एमडी प्रवीण सिन्हा की तरफ से भी इस प्रोजेक्ट को लेकर जो स्टेटमेंट निकल कर आया है आप देख सकते हैं। We are proud to win this large scale grid connected solar photovoltaic EPC power project. The project will further promote the shares of renewable power in, in the overall energy mix in Maharashtra. We are one of the leaders in solar power and committed to usher in an era of clean energy in the India. साथ ही साथ यहाँ पर कंपनी के हाथ में जो ये प्रोजेक्ट लगा है ये कंपनी को आने वाले 15 मंथ्स यानी कि आने वाले 15 महीनों के अंदर कंप्लीट करके यहाँ पर देना है। तो यहाँ पर बहुत ही शानदार कंपनी के हाथ में प्रोजेक्ट लगते हुए हमें देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ रिसेंटली अभी कुछ दिन पहले ही आपको एक और बड़ी न्यूज़ आते हुए देखने को मिली थी जिसमें टाटा मोटर्स और टाटा पावर ने मिलकर एक पीपीए यहाँ पर साइन किया था, साइन किया है, जिसमें 3 मेगावाट पावर का रूफटॉप सोलर प्रोजेक्ट्स यहाँ पर प्लांट स्टेब्लिश करने वाली है टाटा पावर, टाटा मोटर्स के प्लांट के अंदर। तो अल्टीमेटली अब टाटा पावर के अंदर आपको डेफिनेटली डे बाय डे यहाँ पर पॉजिटिव न्यूज़ आते हुए देखने को मिल रही है। कल भी मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर करी थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि टाटा पावर की तरफ से एक और बड़ी न्यूज़ यहाँ पर आते हुए देखने को मिल रही है, जिसमें रिसेंटली जो टाटा पावर ने लोढ़ा ग्रुप के साथ में यहाँ पर टाई अप किया है। लोढ़ा ग्रुप के जितने भी कमर्शियल और पर्सनल जितने भी उनके प्लेसेस हैं वहाँ पर Tata power electrical vehicle charging station establish करने जा रही है। तो उसी को लेकर यहाँ पर जितने भी बड़ी-बड़ी एमएनसियाँ हैं, जितने भी बड़े-बड़े ग्रुप्स हैं, वो यहाँ पर अब टाटा पावर के साथ टाई अप करने का मन बना रहे हैं। क्योंकि इंडिया के अंदर अगर हम इलेक्ट्रिकल व्हीकल चार्जिंग स्टेशंस के बारे में अगर बात करें तो सबसे पहले टाटा पावर का नाम हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ टाटा पावर के अंदर आज के दिन जो आपको तीन परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली, कह सकते हैं कि शेयर्स एक कंसोलिडेशन फेस में वापस हमें जाता हुआ देखने को मिल रहा है। अगर आप इसके पिछले एक साल का चार्ट पैटर्न भी देखेंगे तो आपको यहाँ पर इसके चार्ट पैटर्न से ही सारी चीज़ें समझ आ जाएगी कि शेयर्स थोड़ा सा बढ़ता है, फिर एक कंसोलिडेशन में रहता है, फिर इसके अंदर एक अपवर्ड का मूवमेंट आता है, फिर कंसोलिडेशन। तो यहाँ पर जो टाटा पावर है वो सेम पैटर्न फॉलो करते हुए हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो अभी भी शेयर्स एक कंसोलिडेशन फेस में ही हमें देखने को मिल रहा है। हालांकि आज के दिन जो आपको ये गिरावट देखने को मिली है, ये गिरावट पूरे मार्केट के प्रेशर के कारण आप कह सकते हैं। सेंसेक्स भी लगभग पॉइंट एट नाइन परसेंट यहाँ पर ब्रेक हुआ है। निफ्टी फिफ्टी की बात करें तो एक परसेंट तक की गिरावट हमें निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी बैंक के अंदर हमें लगभग पौने दो परसेंट की गिरावट और निफ्टी मिड कैप के अंदर हमें सवा दो परसेंट तक की गिरावट देखने को मिल रही है। जैसे कि मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि मार्केट ऑल टाइम हाई पर चल रहा है, जिसके कारण यहाँ पर दो से तीन हज़ार पॉइंट्स के करेक्शंस आना पॉसिबल है। तो यदि आपने शेयर मार्केट के अंदर फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर्स के अंदर भी Investment कर रखा है तो वहां पर भी करेक्शंस आना पॉसिबल है, लेकिन आपको उस गिरावट का कैसे फ़ायदा उठाना है ये आपको समझ कर चलना है। अगर आप ग्लोबल इंडाइसेस को भी चेक करेंगे तो ग्लोबल इंडाइसेस भी अब आपको पूरी तरीके से वीक होते हुए यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो अल्टीमेटली सिर्फ इंडियन मार्केट ही पर ही नहीं, ग्लोबल मार्केट भी यहाँ पर वीक है, जिसके कारण इंडियन मार्केट के ऊपर आपको प्रेशर आते हुए देखने को मिल रहा है। हालांकि इन सब के बावजूद टाटा पावर का आज भी मार्केट कैपिटलाइजेशन लगभग आठ सौ करोड़ रुपए से इंक्रीज हुआ है। तो अल्टीमेटली ये कंपनी के लिए बहुत ही शानदार न्यूज़ है कि कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन कंटिन्यूसली बेसिस पर ग्रो कर रहा है। चलिए अब बात कर लेते हैं टाटा पावर के अंदर जिसने शॉर्ट टर्म का व्यू रखा है उसको क्या स्ट्रेटेजी लेकर चलना है। तो सबसे पहले रेजिस्टेंस और सपोर्ट की बात कर लेते हैं। तो टाटा पावर के लिए जो यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहे हैं for the short term purpose. पहला रेजिस्टेंस है एक सौ चालीस रुपये नब्बे पैसे का, दूसरा रेजिस्टेंस है एक सौ तिरालीस रुपये नब्बे पैसे का और तीसरा रेजिस्टेंस है एक सौ छियालीस रुपये।
रुपये तीस पैसे का। सपोर्ट की बात करें तो पहला सपोर्ट एक सौ पैंतीस रुपये पचास पैसे का, दूसरा सपोर्ट एक सौ तैंतीस रुपये दस पैसे का और तीसरा सपोर्ट एक सौ तीस रुपये दस पैसे का, जो कि इसका 50 डे मूविंग एवरेज सपोर्ट है। इसको ध्यान में रखते हुए आप अपने रिस्क को मैनेज कर सकते हैं। और अगर आपने लॉन्ग टर्म का व्यू रखा है तो डेफिनेटली आप टाटा पावर के अंदर 250 प्लस के target for the long term purpose, यानी कि आने वाले दो सालों में, और साथ ही साथ अगर सपोर्ट की बात करें तो एक सौ बीस रुपये का इसका 200 डे मूविंग एवरेज सपोर्ट लेकर चल सकते हैं। टाटा पावर के अगर आप वॉल्यूम बेस्ड काम को भी एनालिसिस करेंगे तो सबसे मेन चीज़ ये है कि इस शेयर्स के अंदर अब आपको एक कांस्टेंट रैली देखने को मिल रही है, यानी कि हर दिन आपको इस शेयर के अंदर दो से तीन करोड़ की क्वांटिटी ट्रेड होते हुए देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर क्वांटिटी यानी कि वॉल्यूम बेस्ड काम एक स्टेबल मोड में हमें देखने को मिल रहा है, जिस कारण से कह सकते हैं कि यहाँ पर अब शेयर्स स्लो मूविंग बन गया है, यानी कि आपको थोड़ी थोड़े करके इसमें तेज़ी देखने को मिलने वाली है। तो अल्टीमेटली यहाँ पर अगर आपने टाटा पावर के अंदर Investment कर रखा है तो इस शेयर्स को लेकर कम्युनिटी सेंटीमेंट्स भी पूरी तरीके से फेवर में देखने को मिल रहे हैं। लगभग 76 परसेंट बाय की कॉल और 10 परसेंट होल्ड की, यानी कि ओवरऑल 86 परसेंट इस शेयर्स को लेकर यहाँ पर एक्सपर्ट्स भी रिकमेंड कर रहे हैं। तो नो डाउट अगर आपने टाटा पावर के अंदर Investment कर रखा है तो आप for the long term purpose यहाँ पर बने रह सकते हैं और अगर आप खरीदारी करना चाहते हैं तो इस गिरावट का फ़ायदा उठा सकते हैं। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ ऐसी ही इंपॉर्टेंट और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram Channel से हर एक स्टॉक्स की अपडेटेड जानकारी आपके साथ कंटिन्यूसली बेसिस पर शेयर करी जा रही है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।